Hello FRIENDS, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज के वीडियो में मेसन वालों के लिए खुशखबरी है। MSW Mason का रिजल्ट है वो आ गया है। आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके लिस्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दिया गया है। वीडियो में आज हम बात करेंगे कि कितनी, कितनी Cut-off रही है। वैकेंसी बहुत थी लेकिन तिरपन लोगों को ही पास किया गया है, इसकी हम चर्चा करेंगे। Physical Test में आपको कब जाना होगा, फिजिकल के समय कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाना होगा, इन सभी बातों की चर्चा करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। आपको BRO से रिगार्डिंग सभी न्यूज़ को प्रोवाइड किया जाएगा। सबसे पहले हम BRO की ऑफिशियल वेबसाइट से जो लिस्ट जारी हुई है उसको डाउनलोड करते हैं। दोस्तों, लिस्ट को ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर लिया है। सबसे पहले हम देखते हैं कि list of provisional shortlisted candidate for the MSW mason, advertisement number देख सकते हैं। ट्रेड पोस्ट है वो मेसन है। डेट ऑफ टेस्ट आपका बाईस सितंबर को एग्जाम हुआ था ग्रिप सेंटर पुणे पे। और दोस्तों वैकेंसी है उसको घटा के बहत्तर कर दिया है। इसमें अप्लाई ऑल कैटेगरी वालों ने किया था। सबसे पहले हम देखते हैं इसमें जो लिस्ट आई है उसकी Cut-off क्या रही है, कैटेगरी वाइज Cut-off की भी चर्चा करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हमारी पोस्ट है इसमें MSW Mason की, अदर कास्ट के उसका पचास प्रतिशत से ऊपर नंबर आए हैं, उनका इस लिस्ट में नाम है। एससी कैटेगरी में चवालीस प्रतिशत से ऊपर जिनके मार्क है उनका नाम है। एसटी कैटेगरी में भी चालीस प्रतिशत, ओबीसी में पचास प्रतिशत और ईडब्ल्यूएस में उनसाठ प्रतिशत। तो जो उनके नंबर है वो इस Cut-off से ऊपर है, उनका ही लिस्ट में नाम है। इसीलिए BRO ने बहत्तर वैकेंसी थी लेकिन तिरपन कैंडिडेटों को ही शॉर्ट लिस्ट किया गया। बाकी candidate के इन प्रतिशत के हिसाब से कम नंबर आ रहे थे, इसलिए BRO ने पोस्ट को खाली रख लिया। आगे हम चर्चा करते हैं इसमें Physical Test के लिए call letter to allotted physical efficiency test to provisional selected candidate in written examination will be sent through register post on address given in application form. It is request to in the touch your, your local post office in case of non receipt of call letter. The print out of notice may be taken use report for the test. तो आपके Admit Card है वो BRO से सेंड कर दिए गए हैं। आप ज़्यादा से पोस्ट ऑफिस के संपर्क में रहें। यदि आपका Admit Card आपको प्राप्त न हो तो आप ये लिस्ट डाउनलोड करके भी BRO grip centre पर पहुंच सकते हैं।
पांचवा पॉइंट इसमें दे रखा है, the physical ability test will held grip centre between 26 और 27 अक्टूबर को आपका है वो Physical Test रखा गया है और आपको रिपोर्ट करना है वो 25 अक्टूबर को 8 बजे रिपोर्ट करना है। आपका एग्ज़ाम है वो 12 सितंबर को भी कंप्लीट हो गया है। जो भी candidate फिजिकल के लिए जाएंगे उनको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जिस प्रकार education qualification, caste certificate, domestic certificate, ये सब लेके जाना है ओरिजिनल दोस्तों, और एक दो फोटो भी साथ में लेके ज़रूर जाना है। एक इम्पोर्टेंट बात बता रखी है कि जो candidate Physical Test के लिए 26 और 27 सितंबर को नहीं आएंगे उन फ्यूचर में उनको कोई चांस नहीं दिया जाएगा। तो जिनका लिस्ट में नाम है वो ज़रूर जाएं, आपका सिलेक्शन श्योर होगा दोस्तों। जो लिस्ट जारी हुई है उसमें हम देखते हैं टोटल कितने candidate को पास किया गया है। तो आप भी देख सकते हैं लिस्ट में तिरपन candidate है उनको पास किया गया है। कम candidate पास होने का कारण वो उन्होंने साफ साफ स्पष्ट कर रखा है, the balance candidate are other having mark less than cut off percentage और have not qualify in the written examination. तो दोस्तों जो उन्होंने Cut-off निर्धारित की थी उस हिसाब से उनमें तिरपन candidate ही पास हो सके हैं। तो इसलिए कंपटीशन थोड़ा हार्ड या पेपर थोड़ा हार्ड मान सकते हैं, इस कारण से वो पोस्टें खाली रह सकती है। टोटल तिरपन कैंडिडेटों को ही बुलाया गया है। तो इसी प्रकार अब एग्ज़ाम होने वाला है SKT और ड्राइवर इंजन स्टिक वालों का, तो उनके लिए भी कुछ इस प्रकार का निर्धारण कर दे कि इतने प्रतिशत से ऊपर मार्क आने पर ही आपका सिलेक्शन होगा। तो उनसे यही कहना है कि आप मेहनत लगातार जारी रखिए और जो जिनका सिलेक्शन हुआ उनको बहुत बहुत बधाई हो। और भी यदि आपका कोई इसके रिगार्डिंग डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।